आज कल इंटरनाशनल मेंस्ट्रीम मीडिया में जब मुसल्मानों की बात होती है अक्सर मनफी एवेंस को लेकर ही होती है अनफर्चनली बहुत से मनफी वाकियात ने इंतहाप पसंद और मुसल्मान दोनों चर्म्स को खास तोर पर मगरे में कुछ लोगों के लिए हम मानी कर दिया है इस नेगरिव इमिजिंग का मुकाबला कैसे हो Assalamu alaikum viewers and welcome to Kehani Pakistani with your host Aisha Gilani Welcome to the world famous New York comic strip live 1975 में शुरू होने वाला ये कामरी क्लब दुन्या के सब से लंबे अर्से तक चलने वाला कामरी क्लब है मशूर comedians ने इसी जगा पे अपनी कारियर्स की शुरुआत की जैसे के Eddie Murphy, Dave Chappelle, Jerry Seinfeld, Adam Sandler, Ray Romano and more हम यहाँ पे क्या करें है इस तारीखी जगा पे एक जबर दस इवेंट हो रहा है जिसका नाम है Muslim Funny Fest मकबूल comedians दीन अबेदला और मेसून जईद ने आजका के वाकिया को जहन में रखते हुए पैसला किया कि वो मुसलमानों के उस image को चालन्ज करें जो अक्सर मगरव का mainstream media पेश करता है Luckily कुछ और मुसलमान comedians भी यही सोच रखते हैं और के सालों से इसी change के लिए काम करते आ रहे हैं Lucky for us वो ना सिर्फ जहीन है बलके hilarious भी अब इस इवेंट का mission क्या हो सकता है I know इस इवेंट के organizer से पूछते हैं Mason Zyad और मैं चाहते हैं कि कुछ ऐसा करें जिससे ये जाहर हो कि मुसलमान भी हिससे मजाह रखते हैं मेरा मतलब है कि बहुत से अमरीकियों का ख्याल है कि मुसलमान हसते नहीं है वो इन्हें लतीफे सुनाते हुए दिखाई नहीं देते वो इन्हें खुद पर हंसता हुआ दिखाई नहीं देते ये हैं मकबूल मुसलम कमीरियन और पलिरिकल और सोशल आक्टिवेस्ट दीन अविद अल्ला लाँ डिगूरी हासल करने के बाद उनका लोगों को हसाने का और ससाइरी में तद्दीली लाने का दिल चाहा आज वो डेली बीस्ट और सी एनन जासे मकबूल मीडिया आटलिस पर अपनी अपिरेंसिज और राइटिंग्स के जरिए मुसलमानों के नेगिरिव इमिज को तद्दील करने की कोशिश करते हैं इंचरेस्टिंग्ली दुनिया भर के न्यूज आटलिस इनहें मुसलिम मौशरों से रिलेड़ टापिक्स पर एक्सपर्ट मानते हैं और उनको अकामरी मिशिनेरी के नाम से पुकारते हैं तो हम चाहते थे कि कुछ ऐसा करें जो मस्बत हो और हमने सोचा लोगों तक रसाई के लिए कॉमेडी एक बहुत अच्छा तरीका है हमें अमरीकी मीडिया ने बहुत ज्यादा कवरिज दी है और ये बात बहुत अहम है क्योंकि एक कमरे में तो सिर्फ दो सो या इसके लगभग लोग आ सकते हैं लेकिन मीडिया बर इसे लाखों लोग देख सकते हैं एग्जाक्ली औरियन्स की इतनी बड़ी तदाद तक पहुचाना ये मीडिया की ताकत है इस पावर के जरिये मन्फी पेगाम फिलाया जाए ये मुस्बत ये फैसला फंकार के हाथ में होता है इन मुस्लिम अमेरिकन किमीडियन्स का फैसला आपके सामने है बहनों को मेरा सलाम आप घबराएगे नहीं क्योंके मैं खुदबा नहीं देने लगा पैसे अभी मैंने शादी की चौथी एनिवरिस्ट्री मनाई है अपनी चार बीवियों के साथ मुझे लोगों का रद्यामल देखकर बहुत मजा आता है खासतोर से जब मैं नुकलियर फिजिक्स क्लासेस में सबसे आगे बैठकर ये सवाल करती हूँ उपर स्क्रीन पर दाइश के लोगों को कतल करने की वीडियो चल रहे थी वहाँ लोगों की नजरें पहले उस वीडियो पर रुकी और फिर मेरे उपर मैंने कहा ये मैंने क्या किया मैं यहाँ आपके साथ हूँ शिकागो में ये लाइफ हो रहा है मैं कैसे इसमें मुलवस हो सकता हूँ इसना किन्वेंचन पर एक खातून ने इमाम से पूछा कि क्या जिन से शादी जायज है क्या मुसल्मान मर्द इतने बुरे हो गए हैं कि अब लड़कियां जिनों से शादी करने का सोच रही है यहाँ कितने मुसल्मान मौजूद है मैंने अपने दोस्तों से कहा कि अगर उन्हें किसी FBI एजिंट से मिलना हो तो आज यहाँ जरूर आए मैं मुसल्म फानी फेस्टिवल में शामिल हुई क्योंकि मैं बहुत जादा मजाया हूँ और मेरा स्टाइल वाकई कारगर होता है क्योंकि मैं सबसे जादा मजाया बाते करती हूँ मैं खासी मजाया हूँ मुनकसर तो बिलकुल नहीं लेकिन जब आप इस हद तक मजाया हो तो फिर शर्मीलापन कहां काम आता है उसका नाम था अज़र उस्मान वो बहुत मजाया और जिन्दा दिल है अगर आप मेरी सची राय जाना चाहते हैं तो फिर मैं गालबन हूँ तुम इसकी दरफ देख रहे हो और वो कौन हो सकता है ये तो इसी तरह है कि आस्मान का रंग क्या है कौन सबसे ज़्यादा मजाया है ये वोही चीज है मैंने हर शक्स को रिश्वत के तोर पर सेट खरीद कर दिया है और आप सब मुझे ही सबसे मजाया करार दे चुके है क्योंकि मैं दुबई से हूँ और हम यही कुछ करते हैं आज रात यहां सबसे ज़्यादा मजाया फनकार कौन है ये बहुत मुझे सवाल है जब तक वो मुझे दिल ना हो अगर आप मुझे दिल और बजौक हैं तो हम आपकी मदद नहीं कर सकते पता ये आपकी तरफ से बहुत हंबल है क्योंकि मैंने समझा था कि आप कहेंगे मैं चलें इसे दुबारा रेकॉर्ट करते हैं आएं इसे अभी और इसी वक्त फिर से करें मी आपको कैसे पता है कि मैं ये एक पर्ट को डिलीट नहीं करूँगी ताके लगे कि आपने सिर्फ कहा है मैं जाहिर है मेरी परफॉर्मेंस ये बहुत बरा लगेगा और मैंने भी इस एक्ट को दूसरी भार किया है थाके आपको पर्फॉर्मेंस का एक दूसरा टुकड़ा मिल जाए ये दूसरे पर्फॉर्मेंस पहले वाली से बेतर थी और अपने असल जवाब बिलकुल अली हसन की तरह दिये थे उससे याद आया चले इस इवेंट के ओर्गनाईजर से डिसकुशन किंटेन्यू करते हैं खामनी लोगों की मुस्लमानों के बारे में ख्यालात कैसे तब्दील कर रही है हमें उमीद है कि इससे उन्हें मुस्लमानों का इंसानी रुख देखने को मिलेगा एक मुकमल रुख एक देशतगर्द का रुख नहीं जिसका खौफनाक तास्थर टीवी पर देखा जाता है अक्सर अमरीकियों को ये बिल्कुल मालूम नहीं कि मुस्लमान हिस्से मज़ा भी रखते हैं वो समझते हैं कि हम हर वक्त गुस्से में और परेशान रहते हैं और ये कि अगर वो कोई ऐसी तस्वीर बनाएंगे जो हमें पसंद नहीं होगी तो हम इस पर उन्हें जान से मार देंगे अमेरिका में ये तास्थर मौजूद है ये वाकई अफसोसनाक सुरतिहाल है इसलिए हमने सोचा है कि इस तास्थर को बदलने के लिए कॉमेडी से बेहतर जरिया और क्या हो सकता है वक्त गुजरने के साथ आप उमीद कर सकते हैं कि इस से सकाफ़ती तास्थर तबदील करने में मदद मिलेगी क्योंकि ये एक शो या सिर्फ एक फेस्टिवल से रात और रात नहीं हो सकता लेकिन बहुत से ऐसे मुसल्मान अमरीकी हैं जो अमेरिका में इस हवाले से बहुत अच्छे काम जैसे बैन अलाकाइद हम अहंगी पर काम कर रहे हैं जनूब में ढाय जाने वाले सियाफ़ामों के चर्चेस की तामीरे नौक लिए रकम इकठी कर रहे हैं बहुत से लोग अफरीकी अमरीकी कम्यूनिटी में पुलीस की बरबरियत के खिलाफ मार्च कर रहे हैं मेरा ख्याल है कि आप एक मुसलमान है लोगों को बताएं कि आप मुसलमान है अक्सर अकाद ऐसा होता है कि अमेरिका में बहुत से मुसलमान लोगों को ये नहीं बताते कि वो मुसलमान है इसलिए बेशतर अमरीकियों का ख्याल है कि वो किसी मुसल्मान से वाकिफ नहीं है उन्हें चाहिए कि वो उनसे तालुक काइम करें आप उनके दोस्त पनें, उनके सवालात के जवाबात दें उनके सवालों का जवाब देने की पेशकर्श करें क्योंकि अकसर अकाथ उन तक कहानी का सिर्फ एक पहली पुहुँचता है और दूसरी जाने की बात वो नहीं सुन पाते वो नहीं जानते के मुसल्मान ऐसा या वईसा क्यूं करते हैं और वो कुछ इस तरह बात करते हैं बेखें, ऐसा कुरान में कहा गया है कोई उनके सामने वजाहत नहीं करता कि इसका असल मतलब क्या है या इसका तरजमा किस तरहा होना चाहिए ये लिए मत ये तो कहानी पाकिस्तानी का मुस्लिम फ़नी फेक्ट की कवरिज का सिर्फ शुरुवात है सी यू आप्टर दे बेग बेक के बाद वापिस आने का शुक्रिया आज कहानी पाकिस्तानी के इस स्पेशल अपिसोड के जरिये देखते हैं कि आज के दूर में फैलता हुआ इस्लामफोबिय मज़ा से कैसे तदील हो सकता है कामरी और सोचल अचिविजम के साथ मिला कर बनता है नू-योग वे होने बाला मुस्लिम वझी फिस्त वण रदे जी आप ए सिक युरुण नैजलोग दील हुआ युआ है मक्बूल न्यूस ओर्णिजेशन ने इनको अमेरिकास्ट मुस्लिम का टाइल दिया है लाँ डिग्री हासल करने के बाद इन्होंने मक्बूल खमीरियन डेव शिपल से कामेडी सीखी अजर उस्मान का शुमार आज अमेरिका और उससे बाहर एक इंतहाई कामियाब मुस्लिम स्टेन अप खमीरियन के तोर पर होता है अजर आपके ख्यालात में आप इसलामफोबिया को खत्म करने के मिशन में कहा तक पहुंचे हैं नहीं ऐसा नहीं है ये कोई नकली या मस्नुई अनकसारी नहीं है सबसे पहली बात तो ये कि मैं समझता हूँ कि ये तास्र के कमेडियन्स दुनिया में इसलामफोबिया खत्म कर रहे हैं एक मजहा का खेस ख्याल है खुबसूरत आर्ट और कल्चर को पहलाना ही कॉमिटी है मुसल्मान जितना ज्यादा खुबसूरत आर्ट और कल्चर पेश करेंगे उतना ही उन्हें गलत तास्र पर मबनी मुसल्मानों के खाकों के साथ कमल मुंसलिक किया जाएगा और लोगों की ज्यादा तादाद ऐसे आम जिन्दगी के मुसल्मानों से मतारिफ होगी जो नॉमल लोगों की तरह मसाक करते और अपनी जिन्दगी गुजारते हैं तो इस पर मेरा यकीन है अगर इसका एक नतीजा लाइलमी दूर करना है जो इसलामوفोबिया की असल वजा है तो वो अलग बात है वैसे मुझे इसलामوفोबिया की इस्तला पसंद नहीं है ये कोई फोबिया नहीं है फोबिया एक गैर माकूल खौफ की वज़ा से होता है अगर आप खबरे देखे फॉक्स न्यूज पर तो फिर क्रेजी मुसल्मानों से मुतालिक ये खौफ बेबुनियाद नहीं लगेगा मेरा मतलब है कि अगर मुझे वो कुछ मालूम ना होता जो मैं जानता हूं तो मैं भी खौफ जदा होता और अगर मैं ऐसा दिखाई ना देता और ये ना जानता कि मैं एक दैशतगर्द नहीं हूं तो मैं खुद अपने आप से खौफ जदा हो जाता अगर आप किसी भी सिकाफ़त की तारीख पर नज़र डालें जो इस मुहबबत को और सच्चे अमन के इस पैगाम को सच्ची हम आहंगी को सच्चे इंजमाम को पहलाती है दखावे की तरह नहीं मुझे ये लफ़ बरदाश्ट सकाफ़ती बरदाश्ट पसंद नहीं है मैं नहीं चाहता कि मुझे बरदाश्ट किया जाए और मैं नहीं चाहता कि मैं आपको सिर्फ बरदाश्ट करूँ मैं आपको जानना चाहता हूँ आप एक शक्स हैं मैं एक शक्स हूँ आप में कुछ ऐसी खुसूसियात होंगी जो मुम्किन है मुझे पसंदना हूँ मुझ में कुछ ऐसी खुसूसियात होंगी जो मुम्किन है आपको पसंदना हूँ लेकन बाहर तोर हम फिर भी इंसान है हमें ये पता चलाना है कि हम किस तरह अकठे काम कर सकते हैं और किस तरह अकठे रह सकते हैं आज कल के मौशरों में काफी लोग अकसर ये देख कर कि आप खमीरियन हैं हिरान होते होंगे क्योंकि वो उन लोगों को जो मुसल्मान या अर्भी लगते हैं फनी या फ्रेंडली होना एक्सपेक्ट नहीं करते क्या मैं ये कह सकती हूँ आपको उन जैसे लोगों से क्या रद अमल मिलती है और उनका सामना कैसे करते है इसके बारे मेरी समझ ये है कि मुझ पर खुदा का करम है उसकी महरबानी है उसकी वज़ा से मैं ऐसे लोगों से मिल पाता हूँ जो बातनी तोर पर और जाहरी तोर पर पूरी तरा से बाशाओर होते है और मैं उनसे गुफदगू करता हूँ और वो मुझे बताते हैं कि तुम मजाहिया हो वो मुझे मशवरे देते हैं और मुझे हदायात देते हैं लेकिन वो जानते हैं कि मैं एक फंकार हूं और मुझे इस जमीन पर जो कुछ करने के लिए पैदा किया गया था मैं वो काम कर रहा हूं वाउ पता हैं, दुनिया में लोगों की अक्सरियत मुसल्मानों के बारे में ख्यालात मीरिया में पेश होने वाला हमारा इमिज को देख कर बनाते हैं और इनसानी फितरत की वाज़ा से वो मुसल्मानों के बारे में अपिनियन्स आप जैसे मुसल्मान से मिलकर या परफॉर्म करते हुए देख कर बनाएंगे तो मैं एक अमरीकी मुसल्मान होने की हैसियत से आपकी शुकर गुजार हूँ मुझे फखर होती है जानके के आप जैसे लोग हमें रेपरेजेंट कर रहे है यह आपकी बहुत अनायत है यह आपकी बहुत ही ज्यादा करम नवाजी है हाँ, बिल्कुल इसी तरह इस फेस्टिवल के दरां स्टेज पर ही नहीं बलके स्टेज के पीछे भी खामरी के फायर वर्ट होते रहे जैसे आपने देखा, वी शेर्ड प्लनी अब लाफ्स लिकिन इंस्परेशन की भी कोई कमी नहीं थी मेरा ख्याल है कि ये फेस्टिवल लोगों में जहनी लिहासे या कम असकम हमारा जो मकसद है इस हवाले से एक बड़े पैमाने की तबदीली लाया है लोगों के दरमयान फासले खतम करने में कोई चीज मजा से ज़्यादा मौसर नहीं है मेरे ख्याल में मजा और खाने दो ऐसी चीजे हैं जो फासले खतम कर सकते हैं मैंने अपने तमाम अरग दोस्तों से कहा कि मैं अपने अमेरिका के ट्रिप के दुरान सबजी खोर हो जाऊंगा क्योंकि मैं हराम गोश नहीं खाना चाहता मुझे कहा गया कि तुम गोश के बगार मर जाओगे और ये कि मुझे न्यू यॉर्क में यहूदी कोशर गोश की तलाश करना चाहिए लेकिन मुझे लगता है कि अगर मैं सड़कों पर कोशर गोश के लिए यहूदीयों की तलाश में निकल पड़ा तो शायद ये मेरे हक में अच्छा ना हूँ मैंने हमेशा इसी चीज़ के बारे में सोचा और एक वज़ा ये भी है कि मैं कॉमेडी पेश करने के लिए शुमाली अमरीका ये यॉरप आना चाहता था ख्याल ये था कि मैं लोगों की सोच थोड़ी बहुत तबदील करूँ यानि मेरा मतलब ये है कि एक बारेश नाराज मुसल्मान बामकाबला एक हसी मजाग करने वाला और हसाने वाला मुसल्मान फिर रॉस्टेंडप तर्स के प्रोग्रामों में अपनी कहानिया सामने लाते हैं वो ये नहीं कहते कि मुझे देखो मैं मुसल्मान हूँ और मैं रवायती किसम का मजापेश कर रहा हूँ मैं एक अरब हूँ क्या आप जानते हैं कि मुसल्मान कौन होता है और मेरा नहीं ख्याल कि इस स्टेज पर आने वाला कोई भी कमेडियन किसी और जैसा है टोंट मूव कहानी पाकिस्टानी और मुसल्म फनी फैस पे और भी बहुत कुछ लेकिन एक चोटी से ब्रेक के बाद आइम वाचिं यू वल्कम बाक फूम दे ब्रेक टू कहानी पाकिस्टानी हम मौजूद हैं न्यू यॉर्क में तीन दिनों के लिए होने वारे खामरी फैस्टिवल मुसलिम फनी फैस्ट पे चले मकबूल मुसल्मान कुमेडियन से मुनाकाते जारी रखते हैं और जानते हैं कि उन्होंने अमेरिका में मुसलिम्स के लिए खामरी जैसी अनकामन फील्ड में करियर क्यू परसू किया और उनकी फैमली का इस हवाले से रियाक्शन कैसा रहा हम लोगों को ये दिखाना चाहते थे कि हम ऐसे कॉमेडियन हैं जो इतफाक से मुसल्मान भी हैं और दूसरों से मुखलिफ नहीं है हम इन्हें ये दिखा रहे हैं कि हमारे और किसी भी दूसरे कॉमेडियन में कोई फर्क नहीं है आपके वालदयन इंडिया से तालुक रखते हैं और आप यहां पले बड़े हैं ये सवाल मैं अपने पाकिस्तान में विवर्स के लिए बूच रही हूँ आपने कभी अपने वालदयन को अपने खामरी की फिल्ड में जाने पर कायल करने में मुश्किलात फेस किये मेरे तीन बड़े भाई हैं जो तीनों डॉक्टर्स हैं इसलिए मेरे वालदयन ये चाहते थे कि मैं या तो एक डॉक्टर बन जाओं या एक कैमिस्ट या इसी तरह का कोई शौबा चुन लो जब वो इस मुल्क में आये तो मेरे वालिद की पहली मुलाजमत डंकिन डॉनित के एक स्टोर के फर्श साफ करने की थी और वो ये नहीं चाहते थे कि मैं इस अंदाज से जदोजहत करूं जिस तरह से उन्हों नहीं की थी क्योंकि मेरे वालिदान मेरे बारे में सखत परेशान रहते थे तो मुझे चाहिए था कि मैं इनकी मेंनत को बारावर बनाओं मैंने एक रिपोर्टर के तोर पर कुछ रसा काम किया मैंने रिपोर्टिंग के सिलसले में मुल्क के मुख्तलिफ फिसों का सफर किया और इन चीजों से मुझे कुदरती तोर पर ऐसा मबाद मिल जाता था जिसे मैं अपने दोस्तों को हसाने के लिए इस्तेमाल करता था अच्छा तो आप रिपोर्टर होते थे ये शक्स मेरी जाब लेने की कोशिश कर रहे है हाँ तो एक दफा में एक शक्से मिली जिसने मेरी जाब चुराने की कोशिश की मैं कुछ शेखी नहीं बगारूंगी मैं स्टेज की एक मामूली आर्टिस थी हाँ मैं ये काम कर सकती हूँ आपके लिए कभी मुश्किल लगा पाकिसानी वालेन को बताना है कि इस फिल्ड में जा रही है सच बात ये है कि मेरी मां को ये उमीद थी कि मैं एक डॉक्टर बनूगी या डॉक्टर से शादी करूँगी वो अपने खांदान में एक डॉक्टर देखने की खाहश मन थी आप जानते हैं कि आपका खांदान आखिरकार यही चाहता है कि आपके जिन्दगी हसी खुशी गुजरे मेरा दवाईयों या उस तरह की चीजों के शुबे से कोई तालुक नहीं है मैं लोगों के सामने खड़ी होकर उन्हें हसाती हूँ और लतीफे सुनाती हूँ और इसमें कोई बुराई नहीं है इंटरनेट पर सना खान शो के नाम से मेरा एक ब्रैंड मौजूद है ये कोई हकीकी शो नहीं है बाद दफा लोग शुशो पंच में पढ़ जाते हैं ये एक नकली शो है एक सेकिंड ये शो अब हकीकत में हो रहा है सिर्फ आपके दिमाग में नहीं सना खान शो इस वक्त एक हकीकत बन रहा है उन पाकिस्तानियों के लिए जो इस वक्त ये शो देख रहे हैं मेरी तरफ से जीवे पाकिस्तान जी हाँ, हंस्ती, गाती, कामेटी मैं कैरी ओकी पर गाना गाउंगी मैं तुम्हारी शाधी पर बिगाऊंगी खामेटी में ताक्त क्या है? अपने हुनर को इस्तमाल करके आप दुनिया के लोगों को कैसे एक दूसरे के क्रीव ला रही है हसी में ये ताकत होती है कि वो जख्खम भर सके और लोगों को एक दूसरे के करीब ला सके हम मनफी चीजों और तारीक पहलों पर बहुत जादा दिहान देते हैं लेकिन अगर हम इस खीकत पर अपनी तबज़ों मर्गूस करें कि हम में बहुत सी चीजें एक जैसी हैं तो मेरा खाल है कि हम जादा मजबूत होंगे दुनिया में कोई भी हर लिहास से मुकमल नहीं होता और अगर हम इस पहलू पर हस सकें तो हम आगे बढ़ सकेंगे और तरफ्ती कर सकेंगे एक फार्म पूर करते वक्त अमरीकी ने मुझसे मेरी कौमियत का पूछा मैंने कहा पाकिस्तान उसने लिखा इंडियन मैंने कहा ये दुरुस्त नहीं जवाब मिला दोनों मुल्क साथ साती तो हैं मैंने कहा फिर तो आप मेकसिकन हुए उसने कहा लेकिन आप अगर तारीख में पीशे जाएं उन्होंने मुझे एक या दो महीने पहले मुस्लिम फनी फेस्टिवल के बारे में बताया था उन्होंने कहा था कि जिबरान इतनी अच्छी कॉमेडी करते हैं अगर आप फेस्टिवल में परफॉर्म करेंगे तो ये हमारे लिए एक एजास होगा ये सुनकर वाकई बहुत अच्छा लगा और उन्होंने गोया कहा कि मैं आपकी तकलीद करना चाहता हूँ अच्छा बात वाज़े करने का शुक्रिया तो अज़ फेलो पाकिसानी अमेरिकन इस फिल्ड में जाने के लिए आपने कभी मुश्किलात का सामना किया सही लेकिन मुझे अपने लड़कपन में अपने मुटालग फैसले करने की थोड़ी सी ज़्यादा आज़ादी हासल थी मैं एक रवायती शख्स नहीं हूँ मैं जरा महोल से बाहर निकल का सोचता हूँ इसलिए मैं फैसले करता हूँ और बाद में इसके बात के नताइच पर गोर करता हूँ मैं ठीक जा रहा था और साइकालोजी बढ़ रहा था मेरे सिम्त दुरस्त थी लेकिन मेरे पास तकलीकी सलाहित के जहाद का कोई जरिया नहीं था और ये ऐसी चीज़ नहीं थी जिसका मैंने मनसूबा बनाया था मैंने बिलाखर अपनी इस मखसूस सुरूत को पूरा करने का फैसला किया और ये काम शुरू करने के बाद मुझे ये दरुस्त लगा और मैंने सोचा कि मैं वो काम करना क्यों छोड़ू जो मुझे ठीक लगता है और फिर मैं इसी रास्ते पर चलता रहा इस राह में मुश्किलात भी थी अब भी है लेकिन ये कोई मिसाली शुबा नहीं है इसमें खतरात हैं इसके साथ बड़ी नाकाम या जुड़ी है इसमें कोई गारेंटी नहीं है लेकिन ये काम मुझे खुशी देता है मुझे मालूम है कि मैं क्या चाहता हूँ और मेरा एक मकसद है मेरा ख्याल है कि हम सब किसी मकसद के लिए जुड़ुजहत कर रहे है ये सही है कि अगर आर्ट को कोई गौल सामने रखकर तखलीक किया जाए तो ना वो आर्ट रहेगा और ना उसका वो असर होगा जो अधरवाइस हो सकता है बिल्कुल ऐसे ही इसलामफोबिया का मकाबला करना इन कमेरियन्स की कामिरी का शारी मकसद नहीं ताहम सिर्फ Comedians अवो भी खासे कामियाब Comedians के रूप में स्टेज पर आकर ये आर्डिस मुस्लिम दुनिया के बारे में सोच में तब्दीली जरूर ला रहे हैं मुझे ये महसूस नहीं होता कि मैं कॉमेडी करता हूँ मैं कहानिया बयान करता हूँ ये सिर्फ शायरी के साथ मौसी की है ये मेरे नजदीक माशरे की तचरी और वज़ाहत है मुझे मैलकम एक्स के मुतालग बताया गया है कि वो एक बहुत बड़ा कॉमेडियन था वो बहुत पूर मज़ाः शख्स था इसलिए अमरीका में कई बरसों तक कॉमेडिय और समाजी फाालियत हाथों में हाथ डाले एक साथ चलते रही किसी भी तहजीब और माशरे के लिए आर्ट की मौजूदगी बुन्यादी हैसियत रखती है मैं हमेशा ये कहती हूँ कि कौन सी चीज इंतहाई मुसर और शांदार होती है और वो है बेहतरीन मजमे के सामने परफॉर्म करना आज रात के शो में मौजूद कमेडियन का तालुक हर किसम के पसमंदर से था और वो हर किसम के हाजरीन को अपने साथ लाए इसलिए इस शो का कोई एक अंदाज नहीं था और मेरा ख्याल है कि हकीकत में यही वो जगा है जहां आप एक कमेडियन के तोर पर परवान चड़ते हैं ये पहली बार है कि मैं असल में किसी मुस्लिम कामेडिय शो में आई हूँ मुझे इस शो का पता ही नहीं था और मुझे खुशी है कि मैं यहां आई हूँ मेरा ख्याल है कि कौम औरी दुनिया को बदल सकती है क्यूंक ये लोगوں को करीब ला सकती है हसी से नफुरत को खत्म करना क्योंकि जब हम सब एक चीज़ पर साथ हसते हैं, जैसे खमीरियन अजर उस्मान ने कहा, हम सब के पिंजरे गायब और सिर्फ चिडिया नजर आती हैं. कितना खुब्सूरत पेगाम है ये! ये था हमारा आज का शो, जरूर इस फेस्बुक पेज़ को लाइक करेगा and stay in touch.